हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ कि आप सभी अच्छे होंगे। बच्चों, शुरू करते हैं आज का अध्याय, दिन महीने त्योहार। आइए जानें सबसे पहले दिन व महीने। दिन तथा महीने समय का एक भाग है। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं। तो बच्चों, पढ़ते हैं सप्ताह के सात दिन के नाम। रविवार, सोमवार, मंगलवार, बुधवार, बृहस्पतिवार, शुक्रवार, शनिवार। ये थे पूरे सप्ताह के सात दिनों के नाम। इसे भी समझे। रविवार को इतवार भी कहते हैं, बृहस्पतिवार को गुरुवार, वीरवार आदि नामों से भी जानते हैं। आगे है, एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। आइए जानते हैं सारे महीनों के नाम। जनवरी, फरवरी, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर। ये थे बारह महीनों के नाम। इसे भी समझे। फरवरी 28 दिन की होती है। लीप वर्ष हर चौथा वर्ष में फरवरी उनतीस दिन की होती है। अन्य सभी महीनों में 30 या 31 दिन होते हैं। आइए जानें आगे त्योहार। तो बच्चों, हमारे देश में दो प्रकार के त्योहार मनाए जाते हैं। जैसे पहला राष्ट्रीय त्योहार। हमारे देश में तीन राष्ट्रीय त्योहार मनाए जाते हैं। 26 जनवरी, जिसे हम कहते हैं गणतंत्र दिवस, 15 अगस्त स्वतंत्रता दिवस, 2 अक्टूबर गांधी जयंती। और अगला है धार्मिक त्योहार। तो बच्चों, हमारे देश में विभिन्न धर्मों के लोग रहते हैं, जो एक दूसरे के धर्म से संबंधित त्योहारों को मिलकर मनाते हैं। कुछ प्रसिद्ध धार्मिक त्योहार हैं होली, ईद, रक्षाबंधन, दशहरा, दीपावली, क्रिसमस। आइए दोहराएं। एक सप्ताह में सात दिन होते हैं तथा एक वर्ष में बारह महीने होते हैं। हमारे देश में दो प्रकार के त्योहार मनाए जाते हैं, राष्ट्रीय त्योहार तथा धार्मिक। आशा करती हूँ कि आपको यह अध्याय समझ आ गया होगा। इसका अभ्यास आप स्वयं कीजिएगा।